नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था, सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना आयोग पटना के द्वारा एक शिकायत आवेदन पर कार्रवाई हेतु शिकायतकर्ता से उस पदाधिकारी कर्मचारी का नाम पूछा जा रहा था जिसके विरुद्ध शिकायत किया गया हो और उसका पूरा वर्तमान पता मांगा गया था। इस संबंध में मैंने एक सुनवाई की जिसमें राज्य मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा द्वारा मुझे उनका वर्तमान पता और कुछ मुख्य बिंदुओं पर शिकायत को प्रमाणित करने के लिए साक्ष्य हेतु निर्देशित किया गया है। इस संबंध में मैं जानकारी देना चाहता हूं कि जिनके विरुद्ध मैंने शिकायत किया था उनका सेवाकाल समाप्त हो गया है, लेकिन विभाग द्वारा उनका वर्तमान पता, उनका घर का पता मुझे नहीं दिया गया। लेकिन इसे हम लोग कैसे जानेंगे, इसके बारे में हम लोग RTI लगाकर भी जान सकते हैं। इसी संबंध में मैंने उनका वर्तमान पता और सेवा पुस्तिका से संबंधित एक RTI लगाने का प्रयास कर रहा हूं। आप लोगों के साथ भी यदि इस प्रकार की कोई बात सूचना आयोग द्वारा निर्देशित की जाती है तो उनका वर्तमान पता या उनका घर का पता कैसे जानेंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि इसकी जानकारी हर आवेदक, हर RTI कार्यकर्ता, हर भारतीय को आसानी से हो सके तथा वे अपने सुनवाई में अपना पक्ष रहने हेतु उनका वर्तमान पता आसानी से जुटा सके। तो चलिए, हम लोग कैसे प्रपत्र को द्वारा तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का वर्तमान पता या घर का पता या उनके सेवा पुस्तिका से संबंधित जानकारी कैसे प्राप्त करेंगे। तो जिन्हें प्रपत्र का फॉर्म होगा वे फॉर्म भर लेंगे, जिन्हें प्रपत्र का फॉर्म नहीं होगा वे सादे कागज़ पर भी इस प्रकार आवेदन लिख सकते हैं या टाइप करवा सकते हैं। तो चलिए, बिहार सूचना का अधिकार 2005 के तहत मैंने प्रपत्र को यहाँ सादे कागज़ पर लिखा है, क्योंकि मुझे बहुत ऐसे शिकायत आ रहे थे, कॉल आ रहे थे कि सर मुझे सादे कागज़ पर आवेदन भरकर आवेदक नहीं ले रहे हैं आवेदक का आवेदन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा, वे फॉर्म पर ही आवेदन लेते हैं। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि ऐसा कोई नियम नहीं है, आप सादे कागज़ पर भी देते हैं तो अच्छा है, लेकिन यदि वे नहीं लेते हैं तो उसे आप बाय पोस्ट रजिस्टर डाक से अवश्य भेज दिया करें। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक, चूँकि मैं थाने के थानेदार पर शिकायत किया है जिसका वर्तमान पता मुझे मांगा गया है, मुझे पता चला है कि वे उनका सेवा काल समाप्त हो चुका है, वे रिटायर हो चुके हैं, तो उनका मैं पता किस प्रकार लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक कार्यालय से ही लेने का प्रयास कर रहा हूं। आप लोग भी इस प्रकार किसी भी कार्यालय के लोक सूचना पदाधिकारी या उनके वरिष्ठ पदाधिकारी से ले सकते हैं। पुलिस अधीक्षक का कार्यालय मधेपुरा, पिन कोड इतना है। विषय सूचना आयोग के बाद संख्या इतना में तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का पूरा पता जानने के संबंध में पहला नाम अपना दे देंगे, पूरा पता लिखेंगे। तीसरा है मांगी गई सूचनाएं। मैं यहाँ इस केस से संबंधित ही कुछ बिंदुओं पर लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक कार्यालय से सूचना मांगने का प्रयास कर रहा हूँ। पहला है, मैं जानना चाहता हूं कि दिनांक 1/11/19 से 1/11/21 तक ओपी रतवारा के लोक सूचना पदाधिकारी सह ओपी रतवारा प्रभारी रहे हों, उनका वर्तमान पूरा पता दी जाए। दूसरा, वाद संख्या C222/2022 में दोषी लोक सूचना पदाधिकारी का नाम व पदनाम बताया जाए। तीसरा, तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का यदि सेवाकाल समाप्त हो गया हो तो उनके घर या निवास स्थान के घर का पूरा पता पिन कोड सहित देने की कृपा की जाए, आयोग के निर्देशानुसार दी जाए। चौथा है, तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह ओपी रतवारा प्रभारी अध्यक्ष के सेवा पुस्तिका की संपूर्ण छाया प्रति की प्रमाणित प्रति भी दी जाए। मैंने तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी का सेवा पुस्तिका से संबंधित भी प्रमाणित प्रति की मांग की है। आप लोग भी इस प्रकार किसी भी पदाधिकारी के सेवा पुस्तिका की प्रति ले सकते हैं। यदि जो गरीबी रेखा से नीचे के हैं, APL परिवार के हैं, BPL परिवार के हैं, जिनके पास राशन कार्ड है, वो धारा 7(5) के तहत निःशुल्क सूचना ले सकते हैं। मैंने भी यहाँ अपना राशन कार्ड लगाकर निःशुल्क सूचना की मांग की है। यदि जिन्हें नहीं हो तो वो 10 रुपये का शुल्क देकर अपना RTI आवेदन लगा सकते हैं। शुल्क के रूप में मैंने लिखा है, मैं गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार से हूँ। धारा 7(5) में इसका वर्णन है। इस कारण मुझे निःशुल्क सूचना उपलब्ध कराया जाए। मेरा राशन कार्ड संख्या इतना है जिसकी छाया प्रति संलग्न है। नोट में यह अवश्य हर आवेदन में लिख दिया करें। यदि वांछित सूचनाएं आपके कार्यालय से संबंधित नहीं हो तो धारा 6(3) के तहत संबंधित कार्यालय को स्थानांतरित कर 5 दिनों के अंदर मुझे भी सूचित करें। अपना हस्ताक्षर, पूरा पता, मोबाइल नंबर दे सकते हैं। जहां से आप RTI लगा रहे हैं वहां आप अपने जिला स्थान का नाम देंगे तथा दिनांक अवश्य लिख देंगे। इस प्रकार हम लोग किसी भी लोक सूचना पदाधिकारी के वर्तमान पता तथा पदस्थापना की जानकारी ले सकते हैं तथा उनकी सेवा पुस्तिका से संबंधित भी कुछ जानकारी सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत अवश्य ले सकते हैं। मैं आप लोगों से आग्रह करना चाहता हूं कि इस चैनल से अवश्य जुड़ें। इसमें प्लेलिस्ट भी बना हुआ है AGAINST CORRUPTION में, जिसमें अधिकांश RTI से संबंधित ही जानकारी दी गई है। आप लोग सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में AGAINST CORRUPTION पर जाकर अनेक तरह के इस तरह के वीडियो आप आसानी से देख सकते हैं तथा RTI की जानकारी ले सकते हैं और RTI लगाकर अपने सरकारी काम को आसानी से करवा सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने राशन कार्ड से संबंधित जानकारी RTI लगाकर शीघ्र कैसे अपना राशन कार्ड बनवा सकते हैं। जय हिंद।